नमस्कार किसान भाइयों, दोस्तों आज हम बात करेंगे सोयाबीन की खेती के बारे में। किसान भाइयों, वैसे तो आप सभी बहुत पुराने समय से सोयाबीन की खेती करते आए हैं। आपको बहुत ज़्यादा अनुभव होगा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन कैसे ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मैंने भी अपने जीवन में सोयाबीन की खेती को लेकर कुछ अनुभव प्रायोगिक तरीके से लिए हैं। किसान भाइयों, एक बात मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं कि कोई भी प्रोडक्ट मैं बताता हूं उसके पहले उसका प्रयोग ज़रूर करता हूं, उसी के बाद मैं आपको जानकारी देता हूं। किसान भाइयों, आमतौर पर कुछ किसान भाइयों ने अपनी खेती करने के तरीकों को थोड़ा बदला है और कुछ किसान अभी भी परंपरागत खेती कर रहे हैं। जिन किसान भाइयों ने खेती करने के तरीके को बदला है उन किसानों को ज़्यादा फ़ायदा हुआ है क्योंकि उनका प्रोडक्शन भी ज़्यादा हुआ है। तो आइए हम बताते हैं कि सोयाबीन में पैदावार बढ़ाने के लिए सबसे अच्छा टॉनिक कौन सा है या फिर हम सीधे उसको खाद भी बता सकते हैं। सबसे पहले रिक्वेस्ट है किसान भाइयों, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं और इसी प्रकार की वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पास आए बेल आइकन को प्रेस जरूर करें ताकि वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन आपको समय से मिल जाए। और दोस्तों, वीडियो को लाइक के माध्यम से ज़रूर बताया करें। किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल में तीस दिन बाद फूल आने शुरू हो जाते हैं। कुछ वेराइटियाँ में जल्दी फूल आते हैं तो कुछ में देर से, लेकिन ओवरऑल हम देखें तो तीस दिन तक सभी वेराइटी में फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। जैसे ही फूल आना शुरू होते हैं उसके बाद इल्लियों का प्रकोप भी शुरू हो जाता है। फिर किसान भाई इंसेक्टिसाइड का प्रयोग सोयाबीन की फसल पर करते हैं। ठीक इसी समय हम इंसेक्टिसाइड के साथ एक टॉनिक का प्रयोग करेंगे जिसका नाम होता है mono potassium fasphate, जिसको हम एम के पी के नाम से भी जानते हैं। वहीं यह जीरो बावन चौंतीस के नाम से भी जाना जाता है। यह पानी में पूर्ण रूप से घुलनशील खाद के रूप में आता है। इसमें फास्फोरस बावन प्रतिशत, पोटेशियम चौंतीस प्रतिशत तथा कुछ मात्रा में नमक यानी कि एन ए सी एल की भी रहती है। किसान भाइयों, इसके उपयोग से सोयाबीन में हमने पिछले साल भी बेहतर रिजल्ट देखे हैं, जैसे उत्पादन में वृद्धि, सोयाबीन के दाने में चमक, सोयाबीन के दाने दाने का एक समान रंग, दाने की एक समान साइज़, दाने के आकार में बढ़ोतरी, जिससे सोयाबीन मंडी में अच्छे भाव पर भी बिकी है। एम के पी का फार्मूला कुछ इस प्रकार काम करता है। जब सोयाबीन फूल आने की अवस्था से कुछ दिन आगे निकल जाती हैं तब इसका स्प्रे हमें करना है। कुछ किसान फूल वाली अवस्था में भी इसका स्प्रे करते हैं, वह भी ठीक है, लेकिन बेहतर रिजल्ट के लिए आप चालीस दिन बाद इसका उपयोग अपनी सोयाबीन की फसल में करें तो यह अच्छा रिजल्ट देगा। किसान भाइयों, इसको खाद के साथ एक अच्छा फंगिसाइड भी माना जाता है, जिससे सोयाबीन में लगने वाले हल्के फल्के फंगस को भी दूर कर देगा। अब हम बात करते हैं इसके प्रयोग विधि की। इसको हम एक किलोग्राम प्रति तीन बीघे के आधार पर स्प्रे करेंगे तो बेहतर रिजल्ट हमको मिलेगा, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। इसके मार्केट वैल्यू की अगर हम बात करें तो यह एक सौ पचास रुपये प्रति एक किलो के पैक में आपको मिल जाएगा। किसान भाइयों, इसको आप किसी भी प्रकार के कीटनाशक के साथ स्प्रे कर सकते हैं।
स्प्रे में ले सकते हैं। आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा। किसान भाइयों, उम्मीद करूँगा कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।